आखिर छात्रों के आंदोलन में क्यों नहीं गए Avadh Ojha? सुनकर आपका भी दिमाग घूम सकता है। दिल्ली UPSC Protest को लेकर फाइनली विकास दिव्य कीर्ति और Avadh Ojha ने तोड़ी चुप्पी। चार दिन बाद मीडिया के सामने आए। बेसमेंट मतलब आप अंदर हो गए तो कोई गारंटी नहीं, बेसमेंट मतलब एक कंसंट्रेशन कैंप। दोस्तों, राष्ट्रीय राजधानी के ओल्ड राजेंद्र नगर स्थित कोचिंग संस्थान में तीन छात्रों की मौत पर हंगामा जारी है। बड़ी संख्या में छात्र सड़क पर उतरे हुए हैं। R U S I S study circle में जल भराव से तीन छात्रों की मौत पर वो एक्शन की डिमांड कर रहे। यही नहीं, इस दौरान सोशल मीडिया यूजर्स ने यूपीएससी की तैयारी कराने वाले दो शिक्षकों विकास दिव्य कीर्ति और Avadh Ojha सर की चुप्पी पर भी सवाल उठाए। यूजर्स ने यह भी सवाल किए कि आखिर विकास दिव्य कीर्ति और Avadh Ojha सर छात्रों के चलाए जा रहे आंदोलन में क्यों नहीं गए। इन सवालों पर Avadh Ojha सर ने चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर यूपीएससी की तैयारी कराने वाले दो गुरु को लेकर जिस तरह से बातें चल रही, उसमें तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मेरी कोचिंग थी, मैंने करवाया, मुझे ढूंढा जा रहा था, वहां पर एक दिन नहीं आया, दूसरे दिन नहीं आया तो मैं ही जिम्मेदार था। ऐसा माहौल बनाया जा रहा दिल्ली की घटना के लिए Avadh Ojha सर और विकास दिव्य कीर्ति जिम्मेदार है। उन्होंने दिल्ली कोचिंग हादसे के बाद छात्रों के आंदोलन पर भी सवाल खड़े किए और बताया कि आखिर वो प्रदर्शन कर रहे छात्रों के बीच क्यों नहीं गए। Avadh Ojha सर ने दिल्ली कोचिंग हादसे पर तोड़ी चुप्पी। Avadh Ojha sir educator, UPSC coach और यूट्यूबर है। वो अपने पढ़ाने के अनूठे अंदाज को लेकर छात्रों में चर्चित हैं। दिल्ली की घटना के बाद जिस तरह से सोशल मीडिया पर उन्हें लेकर टिप्पणियां की गई, उस पर उन्होंने सवाल खड़े किए। द लल्लनटॉप को दिए खास इंटरव्यू में उन्होंने दिल्ली कोचिंग हादसे पर खुलकर बात की। उन्होंने बताया कि आखिर घटना के बाद वो आंदोलनरत छात्रों के बीच क्यों नहीं गए। उन्होंने इंटरव्यू में कहा कि मैं 27 तारीख को गुरु महाराज के पास पहुंचा, उनकी हालत बहुत ज्यादा खराब थी। फिर मुझे पता चला कि दिल्ली में ऐसा ऐसा कांड हो गया है। इससे पहले कि मैं दिल्ली पहुंचता, मेरे माता-पिता दोनों की स्थिति खराब हो गई। उनके पास जाकर बताया गया कि आपके लड़के की कोचिंग में वारदात हो गई है, तीन लड़के मर गए हैं, आपके लड़के को अरेस्ट कर लिया गया है। अब बताओ, जिसके बुजुर्ग माँ-बाप सदमे में आ जाएंगे वो अपने घर जाएगा अपने माँ-बाप को देखने के लिए कि यहां आएगा? छात्रों के प्रदर्शन पर उठाए गए सवाल। Avadh Ojha सर ने आगे कहा कि आखिर माँ-बाप को क्या पता कि किसके यहां कहां घटना घटी। देश में इस वक्त ऐसा माहौल बना हुआ है कि इस घटना के लिए दो आदमी जिम्मेदार हैं, एक Avadh Ojha और एक विकास दिव्य कीर्ति। हाँ ठीक है, आप हमसे आशा करते हैं कि हम आपके लिए लड़ेंगे भी, इसके लिए मैंने मांग भी रखी है, लेकिन ऐसे थोड़ी होता है कि हजार लोग सड़क पर आ गए। लॉ एंड ऑर्डर भी तो कोई चीज है, किससे मांगना है, क्या डिमांड रखनी है, क्या फ्रेम करना है, यह सब काम करना जरूरी होता है। मुखर्जी नगर अग्निकांड का किया जिक्र। Avadh Ojha सर ने कहा कि ओल्ड राजेंद्र नगर में भी कार्रवाई हुई है, तो यह कार्रवाई सिर्फ अभी दिखाने के लिए हो जाती है या फिर यह मुकम्मल कार्रवाई हो जाती है? अगर दिखाने के लिए नहीं तो इतने सारे कांड होने के बाद भी रिपीटेशन क्यों होता है? जब मुखर्जी नगर में आग लगी 2023 में, बच्चों का बिल्डिंग से कूदता हुआ वीडियो निकला था, उस समय तो लोगों ने कहा कि मुखर्जी नगर सील हो गया। कहां सील हुआ था?
मतलब इकसठ बच्चे ऑफिशियल रिकॉर्ड पर घायल हुए थे, फिर वहाँ सारी चीज़ें चल रही थी। अब तो इतनी बड़ी घटना हो गई है कि फिर जाके लॉक लगा देंगे। तो बेसिकली क्या है ना कि हम इस पर चाहे जितना प्रोटेस्ट करें, हंगामा करें, मैं तो जानता हूँ ये जो बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो गुस्से में हैं, क्रोधित है, हमें गाली दे रहे हैं या जिसे भी गाली दे रहे हैं वो उनका हक है, वो गलत नहीं कर रहे हैं।